नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Shiksha Academy में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं संख्या पद्धति का भाग चौथा, जिसमें हम इम्पोर्टेंट प्रश्न यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं जो कि आपकी आगामी एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट साबित हो सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को बिना कोई स्किप किए पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। प्रश्न संख्या है अपनी इकतालीस, ठीक है, प्रश्न नंबर अपना इकतालीस है और प्रश्न है यहाँ पर कि पांच क्रमिक विषम धनात्मक पूर्णांक का औसत नौ है, उनमें से सबसे छोटा क्या है, यानी सबसे छोटी जो संख्या है वह क्या होगी। ऑप्शन है पाँच, तीन, एक या फिर सात। ठीक है, तो पांच विषम संख्याएं जो है उनका औसत कितना है, उनका औसत यहाँ पर है नौ। ठीक है, तो अब नौ के पहले दो विषम संख्याएं कौन-कौन सी आती हैं, तो एक आती है सात और एक आती है यहाँ पर पाँच। ठीक है, और नौ के बाद कौन-कौन सी आती है, तो ग्यारह और यहाँ पर तेरह। तो यह देखिए पाँच अपनी यह संख्याएं हो गई। सबसे छोटी संख्या आपको बतानी है, तो सबसे छोटी संख्या यहाँ पर कौन सी हो जाएगी, तो पाँच जो है यह सबसे छोटी संख्या है। तो राइट आंसर क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर ए, यानी कि पाँच क्रमिक विषम धनात्मक पूर्णांक औसत नौ है, उनमें सबसे छोटी संख्या क्या होगी, पाँच होगी। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न है अपना प्रश्न नंबर बयालीस। ठीक है, प्रश्न नंबर बयालीस है कि प्रथम पांच अभाज्य संख्याओं का जो औसत है वह कितना होगा। पांच जो अभाज्य संख्या है पहली, उनका औसत कितना होगा। ऑप्शन है पाँच दशमलव तीन, पाँच दशमलव छः, पाँच या फिर तीन दशमलव छः। अभाज्य संख्याएं कौन सी संख्याएं होती हैं, तो अभाज्य संख्याएं वो संख्याएं होती हैं जिनमें स्वयं और एक के अलावा अन्य किसी संख्या का भाग ना जाए, वह अभाज्य संख्याएं कहलाती हैं। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए प्रथम पांच अभाज्य संख्याएं कौन-कौन सी होगी, तो यहाँ पर सबसे पहले जो अभाज्य संख्या होती है वह क्या होती है, दो होती है। इसके बाद होती है तीन, तीन के बाद होती है पाँच, पाँच के बाद आती है सात और सात के बाद यहाँ पर आती है ग्यारह और ग्यारह के बाद यहाँ पर तेरह आती है। ठीक है, इसी अपने यहाँ पर कौन सी दी है, तो यहाँ पर अपनी पांच संख्याओं का औसत निकालना है। तो इनको आप ऐड करोगे दो, तीन, पाँच, सात और ग्यारह को, इनको ऐड करने के बाद आपको पाँच से इनको डिवाइड कर देना है। तो इनका योग कितना आएगा, इनका योग आएगा अट्ठाईस। आप अट्ठाईस को कितने से पाँच से डिवाइड करोगे तो यहाँ पर आंसर आ जाएगा पाँच दशमलव छः। ठीक है, पाँच दशमलव छः यहाँ पर आंसर आ जाएगा। तो यह कितने दिया है, ऑप्शन नंबर बी में दिया है पाँच दशमलव छः। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। पहली पांच अभाज्य संख्याओं का औसत कितना होगा, पाँच दशमलव छः। ऑप्शन इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ठीक है, इसके बाद अगला प्रश्न है अपना प्रश्न नंबर तैंतालीस, ठीक है। प्रश्न नंबर तैंतालीस है कि तीन क्रमागत विषम संख्याओं का गुणनफल है बारह सतासी और तीन संख्याओं में से सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी, ठीक है। प्रश्न है अपना तीन विषम संख्याओं का जो गुणनफल है वह कितना है, बारह सतासी, तो इन तीनों संख्याओं में से सबसे बड़ी संख्या जो है वह यहाँ पर क्या होगी। तो यहाँ पर देखिए विषम संख्याएं कौन कौन सी हैं, तो विषम संख्या यहाँ चारों हैं, तो विषम संख्याएं हैं नौ, ग्यारह, तेरह और सत्रह, ठीक है। तो यहाँ पर आप सबसे पहले सबसे छोटी संख्या को उठाएंगे, कौन सी, नौ की, ठीक है। नौ के बाद जो विषम संख्या है वह कौन सी आती है, तो नौ के बाद जो विषम संख्या यहाँ पर आती है वह आती है कौन सी, ग्यारह, ठीक है। इसके बाद कौन सी आती है, तेरह आती है, ठीक है। कितनी आती है, तेरह आती है। इनको आप गुणा करके देखो, इसको सॉल्व करोगे, गुणनखंड इनका निकालोगे तो कितना आएगा, बारह सतासी आ जाएगा, ठीक है, बारह सतासी आएगा। अब इसका सही ऑप्शन क्या बताना है, सबसे बड़ी संख्या आपको बतानी है कि सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी। तो यहाँ पर नौ, ग्यारह और तेरह में सबसे बड़ी संख्या जो है वह तेरह होगी। ऑप्शन नंबर सी अपना यहाँ पर दिया है, कौन सी, ऑप्शन सी तेरह संख्या सबसे बड़ी संख्या है, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न है अपना प्रश्न नंबर चवालीस, ठीक है। प्रश्न नंबर चवालीस है कि दो संख्याओं का जो गुणनफल है वह कितना है, छत्तीस है और उनका योग तेरह है, तो उन दोनों संख्याओं के बीच का जो धनात्मक अंतर है वह कितना होगा, ठीक है। दो संख्याएं कोई भी यहाँ पर हैं, ठीक है, ए और बी यहाँ पर मान लेते हैं, दो संख्याएं हैं, इनका गुणनफल कितना है, इनका गुणनफल है यहाँ पर छत्तीस, ठीक है, और इनका योग कितना है, ए प्लस बी का योग कितना है यहाँ पर, यहाँ पर है तेरह, ठीक है। अब आपको ए माइनस बी का मान आपको ज्ञात करना है कि क्या यहाँ पर होगा, ए माइनस बी का मान आपको यहाँ पर ज्ञात करना है, ठीक है। तो ऑप्शन है यहाँ पर एक होगा, तीन हो गए, तेरह या फिर सत्रह, ठीक है, आपके पास ऑप्शन है। तो इसको आप सॉल्व कैसे करेंगे, ठीक है, इस पर आप देख सकते हैं फॉर्मूला भी यहाँ पर आपका लग जाएगा, ठीक है। फॉर्मूला क्या हो लगेगा इसमें, फॉर्मूला फॉर्मूला जो है वह यहाँ पर ए माइनस बी स्क्वायर लगेगा, ठीक है। यहाँ पर ए माइनस बी स्क्वायर बराबर इस पर क्या होता है, ए प्लस बी, ठीक है, A plus B square minus four A B minus four A B इस पर होता है, ठीक है। अब इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर क्या है, ए बी क्या हो जाएगा, यहाँ पर तेरह है तो इसका क्या करना है, अपन को स्क्वायर करना है। उसके बाद यहाँ पर देखिए क्या है, चार माइनस, ठीक है, क्या है चार ए, तो यहाँ पर चार, फिर ए बी का मान क्या है, तो ए बी का मान यहाँ पर दिया है अपना छत्तीस, ठीक है, ए बी का मान कितना यहाँ पर छत्तीस दिया हुआ है, ठीक है। तो तेरह का जो वर्ग है वह कितना आ जाता है, तेरह का वर्ग होता है एक सौ उनहत्तर, और यहाँ पर छत्तीस चौके यहाँ पर करोगे तो कितना आएगा, एक सौ चवालीस आएगा। अब इसको माइनस करोगे तो कितना आएगा, इनका अंतर है यहाँ पर पच्चीस, ठीक है, इनका क्या है पच्चीस, इनका डिफरेंस है। अब यहाँ पर देखिए आपको क्या निकालना है, ए माइनस बी निकालना है, ठीक है, ए माइनस बी आपको निकालना है। तो पच्चीस जो है वह किसका वर्ग होता है, तो यह होता है पाँच का वर्ग होता है, कितने का, पाँच का वर्ग होता है। तो इनके बीच का जो डिफरेंस है वह कितना आएगा, A B A minus B में क्या आएगा, तो पाँच आएगा, ठीक है, कितना आएगा, पाँच यहाँ पर आएगा, तो ठीक कितना आ जाएगा, पाँच यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर देखिए पाँच इसमें ऑप्शन नहीं दिया है, ठीक है, क्या नहीं दिया, पाँच इसमें ऑप्शनों में नहीं दिया है। तो अपना राइट आंसर लेकिन क्या है, राइट आंसर है अपना पाँच, इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, पाँच इज राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन में यहाँ पर नहीं है, ठीक है, डालना भूल कर, लेकिन राइट आंसर क्या रहेगा अपना, पाँच रहेगा, ठीक है। एक संख्या कौन सी रहेगी, एक संख्या यहाँ पर नौ रहेगी और एक संख्या यहाँ पर रहेगी कौन सी, चार, ठीक है, एक संख्या यहाँ पर चार रहेगी, ठीक है। कितनी, आप इसको डिवाइड गुणा भी करके देखोगे नौ चौके छत्तीस हो जाएगा और यहाँ पर नौ चार तेरह हो जाएगा, ठीक है। इनके बीच का डिफरेंस कितना है, तो इनके बीच का डिफरेंस है पाँच, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है अपना प्रश्न नंबर पैंतालीस, ठीक है, प्रश्न नंबर पैंतालीस है कि दो संख्याओं का जो योग है वह कितना है, सैंतीस है, और उनके वर्गों का अंतर है एक सौ पचासी, तो उन दो संख्याओं का अंतर क्या होगा, ठीक है। दो संख्याएं हैं यहाँ पर ए और बी, ठीक है, ए और बी यहाँ पर हैं, तो इनका क्या है, योग क्या है, तो ए प्लस बी बराबर क्या है अपना है सैंतीस, ठीक है, इनका क्या है सैंतीस। इसके बाद क्या कह रहा है, ए स्क्वायर माइनस, ठीक है, A square minus B square बराबर क्या है, एक सौ पचासी है, ठीक है। यह आपका प्रश्न है। अब आपके लिए ज्ञात करना है, आपके लिए क्या ज्ञात करना है, ए माइनस बी आपको ज्ञात करना है कि यानी कि इनका अंतर क्या होगा आपको ज्ञात करना है। ऑप्शन है पाँच, तीन, दस या फिर चार, ठीक है। इसका सही आंसर क्या होगा, तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले यहाँ पर ऑप्शन क्या दिया है, पाँच, तीन, दस और चार यहाँ पर आपके लिए ऑप्शन दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो आप क्या मानेंगे, ए और बी, ठीक है, ए और बी बराबर क्या है यहाँ पर, ए और बी बराबर है यहाँ पर सैंतीस, ठीक है। ए और इसके बाद ए और A square minus B square बराबर क्या है, एक सौ पचासी। अब इसको फॉर्मूले कौन सा लगता है, इसमें फॉर्मूला लगता है A square minus B square बराबर क्या होता है, A B A minus B और ए प्लस बी, ठीक है। फॉर्मूला मैं यहाँ पर आपको लिख दे रहा हूँ, ठीक है। फॉर्मूला इसमें कौन सा लगेगा, फॉर्मूला लगेगा यहाँ पर A square minus B square बराबर यहाँ पर आएगा ए माइनस बी और ए प्लस बी, ठीक है, ए प्लस बी, यह फॉर्मूला इस ऑफ में लगेगा, ठीक है। अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे, इसको सॉल्व करने के लिए यहाँ पर सबसे पहले अपन को देखिए ऑप्शन क्या दिया है, यहाँ पर जे दिया है और अपन को ज्ञात करना है ए माइनस बी और ए प्लस बी यहाँ पर आपके लिए ज्ञात करना है, ठीक है। तो यहाँ पर दिया हुआ है जे कितना दिया है, यह दिया है अपना सैंतीस, ठीक है। ए प्लस बी आपको दिया है, कितना दिया है, सैंतीस दिया है, और A square minus B square भी आपको दिया है, कितना दिया है, तो यह एक सौ पचासी यहाँ पर दिया है, ठीक है। आपको ज्ञात क्या करना है, ए माइनस बी आपके लिए यहाँ पर ज्ञात करना है, ठीक है। तो इसको आप यहाँ पर सॉल्व करेंगे, यहाँ पर क्या ए प्लस बी वह क्या हो जाए, क्या है, सैंतीस है, ठीक है, सैंतीस है। आपके लिए ज्ञात क्या करना है, ए माइनस बी, ठीक है, ए माइनस बी आपको ज्ञात यहाँ पर करना है। बराबर में क्या आ जाएगा, बराबर में यहाँ पर आ जाएगा एक सौ पचासी, ठीक है, बराबर में क्या आएगा, एक सौ पचासी यहाँ पर आएगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए ए माइनस बी, ठीक है, ए माइनस बी बराबर में क्या आएगा, एक सौ पचासी बटा सैंतीस, ठीक है, बटा सैंतीस यहाँ पर आ गया। इसको आप काटोगे तो क्या आएगा, इसको आप काटोगे तो आएगा पाँच यहाँ पर आएगा। सैंतीस का पूरा पूरा भाग जाएगा एक सौ पचासी में कितनी बार, पाँच बार यहाँ पर जाएगा, ठीक है। तो A B A minus B बराबर क्या आ जाएगा, तो यह आ जाएगा पाँच, ठीक है। ए माइनस बी बराबर क्या आ जाएगा, पाँच आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए अपना यहाँ पर दिया है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा, पाँच यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए आपको संख्याएं कौन कौन सी यहाँ पर होगी, तो एक संख्या आपकी हो जाएगी इक्कीस, यानी कि ए बराबर क्या हो जाएगा, इक्कीस हो जाएगा, और बी बराबर हो जाएगा क्या, सोलह, ठीक है। तो राइट आंसर अपना क्या है, ऑप्शन ए पाँच इज राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है यहाँ पर प्रश्न नंबर छियालीस, ठीक है। प्रश्न नंबर छियालीस है कि दो पूर्णांकों जिनका गुणनफल है चौबीस, उनके योगफल न्यूनतम मान क्या होगा, ठीक है। दो पूर्णांक जिनका गुणनफल कितना है, चौबीस है, उनके योगफल का जो सबसे कम मान है वह क्या होगा। ऑप्शन है पच्चीस, ग्यारह, आठ या फिर दस। प्रश्न नंबर छियालीस का राइट आंसर क्या होगा।
ठीक है, इसको कैसे सोल्व करें, दो कोई संख्या हैं जिनका जो गुणनफल है भाई क्या है, चौबीस है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले चौबीस किस किस का गुणनफल होगा, तो यहाँ पर देखें सबसे पहले एक और आप चौबीस इंटू करेंगे तो क्या आएगा, यह भी क्या आएगा, चौबीस आएगा। ठीक है, इसके बाद आप दो और बारह करेंगे तो यह कितना आएगा, चौबीस आएगा। इसके बाद आप तीन इंटू आठ करेंगे तो यह भी इसका मान भी कितना आता है, चौबीस आता है। इसके बाद आप एक संख्या और है चार इंटू छः करेंगे तो इसका मान भी कितना आएगा, चौबीस आएगा। ठीक है, इसका मान भी कितना, चौबीस यहाँ पर आएगा। अब प्रश्न कह रहा है कि उनके योगफल का जो न्यूनतम मान है वह क्या हो सकता है। तो देखिए इनका इसका मान क्या होगा, एक इंटू चौबीस का इसका होगा क्या होगा, पच्चीस हो जाएगा। और दो और बारह का इनका योग होगा कितना, चौदह। तीन और आठ, तीन और आठ का होगा ग्यारह, और चार और छः मिलाकर क्या होंगे, दस हो जाएंगे। यानी सबसे कम जो मान है अपना न्यूनतम मान वह क्या रहेगा, वह रहेगा दस। यानी कि ऑप्शन नंबर डी अपना सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, option D is right answer हो जाएगा। ठीक है, प्रश्न नंबर अपना सैंतालीस है कि यदि संख्या पी क्यू से पाँच अधिक है और पी तथा क्यू के वर्गों का योग है पचपन, तो पी और क्यू का गुणनफल क्या होगा। आपको गुणनफल यहाँ पर ज्ञात करना है। ठीक है, प्रश्न क्या कह रहा है, प्रश्न कह रहा है यहाँ पर पी क्यू से पाँच अधिक है, यानी इनका जो डिफरेंस है वह क्या है, डिफरेंस है यहाँ पर अपना पाँच। ठीक है, यहाँ पर डिफरेंस है पाँच और इनके वर्गों का, ठीक है, इनके वर्गों का जो योग है, ठीक है, वर्गों का योग कितना है, वर्गों का योग यहाँ पर अपन को दिया है पचपन, यहाँ पर अपन को दिया है। अब अपन के लिए ज्ञात क्या करना है, अपन के लिए इनका गुणनफल ज्ञात करना है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए यह अपना समीकरण एक बन जाएगा और यह यहाँ पर अपना समीकरण दूसरा बन जाएगा। ठीक है, अब आगे सॉल्व करने के लिए क्या करेंगे, समीकरण जो एक है क्या है, समीकरण एक, ठीक है, समीकरण एक का वर्ग करने पर, ठीक है, क्या करेंगे, वर्ग करेंगे। ठीक है, इसका यहाँ पर वर्ग करेंगे तो p माइनस क्यू, इसका अपन क्या करेंगे, इसका स्क्वायर करेंगे या वर्ग करेंगे और यहाँ पर पाँच का स्क्वायर यहाँ पर करेंगे। ठीक है, इसको हम क्या फिर इसको आगे सॉल्व करेंगे अगले स्टेप पर। तो यहाँ पर देखिए पी स्क्वायर, ठीक है, पी स्क्वायर प्लस यहाँ पर अपना आएगा क्यू स्क्वायर माइनस में यहाँ पर हो जाएगा टू पी क्यू बराबर यहाँ पर पाँच का स्क्वायर क्या होता है, पाँच का स्क्वायर होता है अपना पच्चीस, ठीक है, पाँच का स्क्वायर क्या होता है पच्चीस यहाँ पर होता है। अब देखिए यहाँ पर P P square plus Q square, इसका मान यहाँ पर अपन को क्या दिया है, इसका मान दिया है अपना पचपन, यहाँ पर मान दिया हुआ है समीकरण दो में, यहाँ पर आप देख लीजिए मान यहाँ पर दिया है। तो ठीक है, इसका मान अपन यहाँ पर रखेंगे तो यह क्या हो जाएगा, यहाँ पर अपन रखेंगे पचपन माइनस करेंगे कितने, two Q two P Q और यहाँ पर अपना क्या है बराबर में है क्या पच्चीस, ठीक है, बराबर में क्या है पच्चीस, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए इसको यहाँ पर लाएंगे है क्या, अभी देखिए यहाँ पर क्या है माइनस में है, इसको इस साइड लाएंगे तो यह क्या हो जाएगा प्लस में यहाँ पर अपना हो जाएगा, ठीक है, टू पी क्यू हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर बराबर फिर क्या रहेगा पचपन, ठीक है, क्या होगा पचपन, और इस साइड इसको लाए थे पच्चीस को तो प्लस में थी तो क्या हो जाएगी यह माइनस में यहाँ पर हो जाएगा, क्या हो माइनस में यहाँ पर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर टू पी क्यू बराबर क्या हो जाएगा, यह आप पचपन माइनस पच्चीस करेंगे तो क्या होगा तीस यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है, तीस हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए पी और क्यू बराबर क्या रहेगा तीस माइनस दो बराबर क्या होगा यहाँ पर पंद्रह हो जाएगा, ठीक, क्या हो जाएगा पंद्रह यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। इनका गुणनफल जो है वह क्या होगा, तो गुणनफल यहाँ पर अपना क्या होगा पंद्रह होगा, ठीक है, गुणनफल क्या होगा यहाँ पर अपना पंद्रह हो जाएगा। ऑप्शन नंबर राइट आंसर क्या रहेगा, ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी पंद्रह इज राइट आंसर अपना हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर अपना अड़तालीस है कि यदि दो संख्याओं के योग उन संख्याओं से अलग अलग गुणा किया जाए तो गुणनफल क्रमशः दो सौ सैंतालीस तथा एक सौ चौदह यहाँ पर आता है, तो उन संख्याओं का जो योग है वह आपके लिए बताना है कि कितना होगा। ऑप्शन है उन्नीस, बीस, इक्कीस या फिर तेईस, तो योग क्या होगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए एक ऐसी संख्या है, ठीक है, एक संख्या है दो, ठीक है, दो संख्याएं हैं, उनके योग से क्या करेंगे अलग अलग गुणा किया जाए तो उनका जो गुणनफल है वह कितना आएगा, दो सौ सैंतालीस आएगा और एक सौ यहाँ पर चौदह आएगा। तो उन संख्याओं का जो योग है वह आपके लिए बताना है कितना आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए गुणनफल दिया है तो ऑप्शन आपके सामने है उन्नीस, बीस, इक्कीस और तेईस। तो यहाँ पर दो सौ सैंतालीस और एक सौ चौदह में भाग जिस संख्या से जाएगा तो वह उसका राइट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए बीस से नहीं जा रहा, इक्कीस से नहीं जाएगा और तेईस से भी नहीं जाएगा, केवल एक संख्या है उन्नीस संख्या ऐसी संख्या है जो कि आप दो सौ सैंतालीस को इसको डिवाइड करोगे, ठीक है, कितने दो सौ सैंतालीस को करोगे तो इसका पूरा पूरा भाग कितनी बार जा रहा है, तेरह बार जा रहा है। और एक सौ चौदह को आप उन्नीस से डिवाइड करोगे तो, तो पूरा पूरा कितना बार, चार बार यहाँ पर, सॉरी कितनी बार, छः बार भाग जा रहा है, कितनी बार, छः बार पूरा पूरा यहाँ पर भाग जा रहा है। अब देखो इनको आप जोड़ोगे तेरह और छः को तो इनका राइट आंसर क्या आ जाएगा, इनका योग आएगा अपना यहाँ पर उन्नीस यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। तो यह देखिए दो संख्याएं हैं, इनका योग जो है वह योग क्या उन्नीस, आप उन्नीस को तेरह से गुणा करोगे तो दो सौ सैंतालीस आएगा और उन्नीस को तेरह छः से गुणा करोगे तो एक सौ चौदह आ जाएगा। तो वह संख्याओं का योग आपको बताना है, यानी तेरह और प्लस छः का योग आपको बताना है, क्या आएगा, उन्नीस आएगा। तो ऑप्शन नंबर ए अपना यहाँ पर उन्नीस दिया हुआ है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, उन्नीस यहाँ पर राइट आंसर अपना हो जाएगा, ठीक है। प्रश्न नंबर है अपना उनचासवां, ठीक है, उनचासवां प्रश्न है यहाँ पर कि चार अभाज्य संख्याएं आरोही क्रम में हैं, उनमें प्रथम तीन का जो गुणनफल है वह है चार सौ पचपन और अंतिम तीन का गुणनफल है सत्रह उनतीस, तो उनमें सबसे बड़ी अभाज्य संख्या कौन सी होगी, ठीक है, सबसे बड़ी अभाज्य संख्या कौन सी होगी। ऑप्शन है सात, तेरह, उन्नीस या फिर तेईस, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आपकी कितनी चार अभाज्य संख्याएं हैं, चार अभाज्य संख्या कौन सी, ए बी सी और डी, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले यानी प्रथम जो तीन अभाज्य संख्या हैं यानी कि ए बी और सी, इनका गुणनफल कितना है, तो ए बी और सी इनका गुणनफल है चार सौ पचपन, ठीक है, कितना है, चार सौ पचपन है। और अंतिम तीन यानी कि बी सी और डी, ठीक है, बी सी और डी, इनका जो गुणनफल है वह कितना है, वह है यहाँ पर सत्रह उनतीस, ठीक है, सत्रह उनतीस। और आपके लिए अब जो सबसे बड़ी अभाज्य संख्या है यानी कि जो डी पर जो अभाज्य संख्या आपको डी का मान आपको निकालना है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर आप इसके लिए लिख सकते हैं, ठीक है, इसके लिए आप कैसे लिख सकते हैं, इसके लिए आप बी सी बराबर, ठीक है, बी सी बराबर चार सौ पचपन, ठीक है, बी सी बराबर चार सौ पचपन अपॉन ए, ठीक है। और इसके लिए आप लिख सकते हैं बी सी बराबर सत्रह उनतीस कितना, सत्रह उनतीस अपॉन में आएगा डी, ठीक है। इसका बी सी दोनों का कॉमन यहाँ पर आ जाएगा। अब यहाँ पर देखिए, ठीक है, यहाँ पर क्या आ गया आपका, यहाँ पर है, अब देखिए यहाँ पर ए और डी, ठीक है, इसको करेंगे ए और डी, इसके बराबर में क्या है, इसके बराबर में है यहाँ पर चार सौ पचपन और अपॉन में क्या है, तो अपॉन में है यहाँ पर सत्रह उनतीस, ठीक है, सत्रह उनतीस। अब आपके लिए इसके क्या निकालना है, फैक्टर या गुणनखंड यहाँ पर आप निकालेंगे। सबसे पहले अपन यहाँ पर चार सौ पचपन का गुणनखंड करेंगे, ठीक है, चार सौ पचपन का निकालेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए चार सौ पचपन, ठीक है, चार सौ पचपन में यह कितना किसका भाग यहाँ पर जा रहा है, तो ठीक है, सबसे पहले अपन इसको किससे, पाँच से डिवाइड करेंगे, ठीक है, पाँच से देंगे तो यहाँ पर अपना कितना आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा यह इक्यानवे, ठीक है। फिर इक्यानवे को कित किसका भाग जाएगा, तो इस तेरह का जाएगा, कितनी बार जाएगा, तो यह सात बार जाएगा यहाँ पर, ठीक है। फिर यहाँ पर सात से सात बार चला जाएगा तो यहाँ पर एक बचेगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आपके लिए देना है कितने में, सत्रह उनतीस में, ठीक है, सत्रह उनतीस के फैक्टर आप यहाँ पर करेंगे तो सबसे पहले सत्रह उनतीस में किसका भाग यहाँ पर जा रहा है, तो इसमें सबसे पहले तेरह का भाग जा रहा है, ठीक है। तेरह का भाग कितनी बार जा रहा है, तो इसका एक सौ तैंतीस बार जा रहा है। फिर यहाँ पर एक सौ तैंतीस में किसका भाग जाएगा, तो यह जाएगा उन्नीस का भाग, ठीक है। कितनी बार जाएगा, सात बार यहाँ पर जाएगा, ठीक है, सात बार यहाँ पर जाएगा और सात का जाएगा यहाँ पर एक बार, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए आपके लिए क्या करना है, यहाँ पर देखिए ए अपॉन में क्या है, ए अपॉन में है डी, ठीक है। इसके बराबर में क्या है, तो इसके बराबर में आपको यहाँ करना है ए के फैक्टर यहाँ पर लिख लेना है, ठीक है। यानी कि चार सौ पचपन का फैक्टर क्या है, तो पाँच इंटू उन्नीस इंटू सात, ठीक है। इसके बाद आपको डी के जो फैक्टर आएंगे वह कितने हैं, तो वह हैं यहाँ पर देखिए तेरह गुणित यहाँ पर उन्नीस गुणित यहाँ पर सात, ठीक है। इसके बाद आपको देखिए सात से ये वाले सात यहाँ पर कट जाएंगे, फिर यहाँ पर तेरह, ठीक है, फिर क्या है तेरह से तेरह कट जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर क्या है, यह तेरह है, तो यह तेरह से तेरह यहाँ पर आपके कट जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पर जो मान बचा है वह ए का मान बचा है पाँच और डी का मान यहाँ पर आपका बचा है उन्नीस, ठीक है। डी का मान यहाँ पर आपका उन्नीस आ गया है, ठीक है। तो आपको डी का मान चाहिए, तो डी का मान क्या है आपका उन्नीस है डी का मान, यानी कि सबसे बड़ी जो अभाज्य संख्या होगी वह क्या होगी, वह होगी उन्नीस, और सबसे छोटी अभाज्य संख्या होगी पाँच। यानी कि इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा, option number C is right answer इसका हो जाएगा, ठीक है। प्रश्न नंबर उनचास का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी उन्नीस इज राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
इसके बाद आगे चलते हैं, अगला प्रश्न है अपना प्रश्न नंबर 50, ठीक है। इसमें है कि मैंने एक घन पूर्णांक को 18 से गुणा किया और दूसरे को 21 से गुणा किया, दोनों गुणनफल को जोड़ दिया तो प्राप्त जो योग है वह निम्नलिखित में से कौन सा होगा, ठीक है, कौन सा होगा। अब यहाँ पर देखिए ऑप्शन है आपका 2007, 2008, 2006 या फिर 2002, ठीक है। यह प्रश्न कह रहा है कि एक संख्या देखिए यहाँ पर है 18 और दूसरी क्या है यहाँ पर 21, इसमें आप किसी का भी भाग दोगे, ठीक, किसी का भी भाग दो गुणा करोगे, ठीक, किसी की किसी भी संख्या से आपके लिए इसमें गुणा करना है, ठीक है, और गुणा करने के बाद आपको इनको आपस में जोड़ देना है, ठीक है। तो जो भी प्राप्त यहाँ पर संख्या आएगी, ठीक है, जो भी संख्या यहाँ पर आएगी वह क्या हो जाएगी, वह 3 से पूरी तरह से विभाजित हो जाएगी, क्योंकि 18 भी 3 से विभाजित है और 21 भी 3 से पूरी तरह से विभाजित यहाँ पर हो जाएगा। तो इनके गुणा करने पर योग करेंगे तो कोई भी संख्या आप इससे गुणा कर देंगे वह पूरी तरह 3 से यहाँ पर विभाजित हो जाएगी। तो इस प्रश्न का जो आंसर आएगा वह वही संख्या आएगी जो कि 3 से पूरी तरह से यहाँ पर विभाजित हो जाएगी। यहाँ पर आप देखेंगे 2002 को यदि यह 3 से डिवाइड करोगे तो यह पूरी तरह से यह नहीं होगी। 2006 को आप डिवाइड करोगे 3 से तो यह पूरी तरह भाग इसमें भी नहीं जाएगा। 2008 में आप 3 से भाग दोगे तो पूरी तरह नहीं जाएगा, लेकिन यदि आप 2007 को 3 से आप इसमें भाग करोगे ये तो यह पूरी तरह से चला जाएगा, ठीक है, पूरी तरह से यहाँ पर चला जाएगा, ठीक। कितनी बार जाएगा तो यह आपका छः सौ उनहत्तर बार यह पूरी तरह से भाग चला जाएगा, यानी कि इसका जो राइट आंसर होगा वह होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी 2007 जो हो जाएगा इस प्रश्न का सही आंसर, ठीक है। प्रश्न नंबर 50 का राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए 2007। तो दोस्तों इसी के साथ हमारा यह वीडियो होता है यहीं पर समाप्त। यदि वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय।